Hello students, class 9th, mathematics, chapter surface areas and volumes. ठीक है, आज हम लोग करेंगे कुछ और क्वेश्चंस। टॉपिक चल रहा था volume of cube and cuboid. Okay, NCERT book, exercise 13.5, question number 9। A river 3 metre deep and 40 metre wide is flowing at the rate of 2 kilometer per hour. ठीक है, राइट। तो क्या बोल रहे हैं, रिवर है, ठीक है, फाइन। तो रिवर को कुछ ऐसा बना दें, सपोज ये रिवर है, ठीक है, फाइन, ये पानी बह रहा है इसमें, ठीक है, दिस इज रिवर। ओके, अब जो बता रहे हैं द रिवर इज 3 मीटर डीप, है ना, दोबारा पढ़ लूं क्या दे रखा है, yes, a river is 3 metre deep, जो उसकी गहराई है वो 3 मीटर है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लूं क्या, जैसे सपोज ये रिवर है पूरा, समझ रहे हैं आप, ठीक है, राइट, ये नीचे तक आ रहा है इसका, फाइन, ठीक है, यहां तक का है पूरा, ओके, ये रिवर है और इसकी डेप्थ कितनी है, 3 मीटर्स, ओके फाइन। आगे क्या बोल रहे हैं, 40 मीटर वाइड, ठीक है, राइट, फाइन, 40 मीटर वाइड, जो इसके विड्थ है वो 40 मीटर है, ठीक है, राइट। हम्म, इसकी हाइट थोड़ी सी कम हो गई, मतलब ज़्यादा हो गई इसके कंपैरिजन में, फाइन, ऐसे कर लें इसको, थोड़ा सा मेकअप कर लेते हैं यहाँ पर, क्योंकि 40 मीटर वाला थोड़ा बड़ा दिखना चाहिए, राइट, फाइन, और हाइट इधर ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है, अब ठीक है, है ना, 3 मीटर ये इसकी डेप्थ हो गई, ठीक है, और इसकी विड्थ, जो रिवर की जो चौड़ाई है, है ना, these are the two banks of river, ठीक है, राइट, ये पानी बह रहा है और इसकी जो पूरी गहराई है वो कितनी है, 3 मीटर है, ठीक है। आगे क्या बोल रहे हैं, आगे बोल रहे हैं is flowing at the rate of 2 kilometre per hour, पानी बह रहा है, है ना, रिवर में पानी बह रहा है, इट्स फ्लोइंग, और उसकी स्पीड क्या बता रखी है यहाँ पर, ठीक है, स्पीड हमें बता रखी है यहाँ पर 2 किलोमीटर पर आवर ये इसकी स्पीड है। तो इस स्पीड को मैं कैसे समझूं, किस तरह से समझना है कि आप क्या करो, ये रिवर की विड्थ है, ये डेप्थ है, ठीक है, और रिवर को 2 किलोमीटर लेंथ में ले लो, यहां से लेके यहां तक 2 किलोमीटर, ठीक है। और आप ये मानो मैंने यहां से क्या किया, ठीक है, राइट, पहले मैंने यहां से मेजर किया ए पॉइंट से, ठीक है, राइट, लेंथ बी पॉइंट तक, ये 2 किलोमीटर है, ठीक है, फाइन, 2 किलोमीटर। और यहां पर मैंने क्या किया, पानी को बंद कर दिया। अब मुझे पता है इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक है, ठीक है, पानी यहां से आ रहा है पीछे से, ठीक है, यहां से पानी आ रहा है, पर हमें वो नहीं, मैंने मेजरमेंट यहां से लिया, ठीक है, पहले यहां पर बंद कर दिया 2 किलोमीटर, मैंने बंद कर दिया इसको, ठीक है, राइट, फाइन, और यहां से पानी आने दिया जब तक कि पूरा फुल नहीं हो जाए, अप टू द ब्रिम, ठीक है। हम लोग क्या बना देते हैं, गेट्स बना देते हैं उसमें, ठीक है, राइट, फाइन। तो कैनाल्स आपने देखे ना, ठीक है, रिवर में, तो इस तरह से हम क्या करते हैं, उसमें बीच में, ठीक है, चैनल्स बना देते हैं उसको रोकने के लिए, ठीक है, जैसा आप बोलते हैं डैम्स होते हैं, चेक डैम्स होते हैं, ठीक है, तो हमने यहाँ पर इस तरह से आप मान लो गेट लगा दिया है, ठीक है, तो यहाँ पर एक गेट लगा दिया है ताकि पानी आगे नहीं जाए, और यहाँ से पानी आने दिया, जब पूरा फिल हो गया तो यहाँ पर ही बंद कर दिया, ठीक है। तो अब इस एरिया में यहां से गेट बंद है, यहां से गेट बंद है, और इस पूरे एरिया में पानी भरा हुआ है, ठीक है, फाइन, ओके, इसको ऐसे ले लेते हैं। तो अब आप देखो, फाइन, इस पूरे एरिया में पानी भरा हुआ है, समझ पा रहे हैं जो मैं समझाना चाह रहा हूं? हम स्पीड को समझना चाह रहे हैं कि स्पीड है क्या, 2 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो यहां पर देखो क्या है, ठीक है, यहां से गेट बंद, यहां से गेट बंद, 2 किलोमीटर की लेंथ है, इतना विड्थ है और इतनी इसकी डेप्थ है। तो 2 किलोमीटर पर आवर का मतलब यह है कि इतना पानी जो इसमें भरा हुआ है, समझ गए आप? मैंने क्या किया, यहां से गेट बंद कर दिया, यहां से गेट बंद कर दिया। अब अगर मैं इस गेट को खोल दूं, अंदर और पानी नहीं आने देंगे, बंद है। अब मैं इस गेट को खोल दूं तो एक घंटे में पूरा पानी खाली हो जाएगा, 2 किलोमीटर पर आवर। स्पीड को समझाना चाह रहा हूं कि हम कैसे समझें MATHEMATICS में क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए कि 2 किलोमीटर पर आवर का मतलब क्या हुआ यहाँ पर, ठीक है। तो आप इस तरह से मानो कि 2 किलोमीटर लंबी रिवर ले लो और उसमें पूरा पानी भर दो, ब्लॉक बना दो, आप इस तरह से मान लो कि बंद है, और अब मैं इसको खोलूं तो इसमें पानी एक घंटे में इतना पानी खाली हो जाएगा, एक घंटे में इतना VOLUME ऑफ वाटर, ठीक है, राइट, यहां से खाली हो जाएगा। स्पीड को हम इस तरह से समझ सकते हैं।
समझ गए क्या? सिर्फ समझना ही है, क्वेश्चन तो तीन स्टेप में हो जाएगा, ठीक है, फाइन। तो हम समझना चाहते हैं कि स्पीड से क्या मतलब है। तो स्पीड से मतलब क्या है, टू किलोमीटर आप लेंथ में रिवर ले लो, उसके अंदर पूरा पानी भर दो, तो ये क्यूबॉइडल शेप में आ गया, क्यूबॉइडल शेप में दिख रहा है। तो इसके अंदर अभी जितना पानी का VOLUME है फिलहाल इस स्ट्रक्चर में, वो क्या हो जाएगा, एक घंटे में खाली हो जाएगा, विद इन अ आवर। ओके, ये स्पीड का मतलब है। फाइन, चलिए तो हम दोबारा क्वेश्चन पढ़ते हैं। A river is three metre deep, ठीक है, डेप्थ दे रखी है हमें, फाइन, तो लिख देते हैं यहां पर डेप्थ ऑफ द रिवर, ठीक है, राइट। इसको हमने एच से डिनोट कर दिया, कितना है, थ्री मीटर्स, ठीक है, इसको रब कर देते हैं। फिर विड्थ ऑफ द रिवर, ठीक है, विड्थ ऑफ द रिवर हमें कितना दे रखा है, फोर्टी मीटर्स, ठीक है। और लेंथ ऑफ द रिवर हमें क्या लेना है, लेंथ ऑफ द रिवर हमें लेना है two kilometres, that is two thousand metres, ठीक है, किलोमीटर को मीटर में करने के लिए इंटू थाउजेंड। और हमें स्पीड क्या दे रखी है, स्पीड ऑफ, या हम लोग इस तरह से रेट ले लें, रेट ऑफ, ठीक है, यहां पर जगह कम है, चलो यहीं पे लिख देते हैं, rate of flow of river two kilometre per hour, ठीक है, फाइन। तो सबसे पहले हम लोग यहां पर निकालते हैं इस स्ट्रक्चर का VOLUME। आप समझ गए ना कैसे बना है स्ट्रक्चर, ठीक है। हमने इस स्पीड को समझने के लिए टू किलोमीटर पर आवर, इस क्वेश्चन को करने के लिए हमने इस तरह से माना कि भाई this is two banks of river, ठीक है, कौन से two banks, A B and C D, these are the two banks of river. पानी जो बह रहा है, हमने एक मार्क लगाया, टू किलोमीटर की लेंथ ले ली और पानी को ब्लॉक कर दिया, गेट लगा दिया यहां, यहां से पानी आने दिया, पानी आ रहा है। जब पानी पूरा भर गया इसमें, यहां पर भी गेट लगा दिया, ठीक है ना, water is up to the brim, पूरा पूरा इस तरह से भरा हुआ है, ठीक है, फाइन, ओके। अब ये जो पानी है, अगर मैं यहां से गेट खोलूं तो ये पानी कितनी देर में खाली हो जाएगा, वन आवर। तो ये स्पीड का मतलब है टू किलोमीटर पर आवर। तो ये कौन से शेप में आ गया, क्यूबॉइडल शेप में, ओके। तो मैं सबसे पहले निकाल लेता हूं इस शेप का VOLUME। VOLUME of water कितना हो जाएगा? L into B into H ठीक है, फाइन। तो ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा 2000 into forty into three metre cube. ठीक है, फाइन, राइट। तो ये VOLUME है, इसके अंदर जो पानी का VOLUME है वो इतना है, इतने बात में आ गई। ठीक है, राइट। अब आप देखो इतना पानी जो इसमें भरा हुआ है, इसका VOLUME ये है कि इतना पानी कितने घंटे में खाली हो जाएगा? एक घंटे में। ओके, क्वेश्चन एक बार और पढ़ता हूं, देखो क्या बोल रहे हैं, how much water will fall into the sea in a minute. अब जो रिवर है ये जाकर कहां मिल जाती है? सी में। तो हम मानते हैं कि ये एंड पॉइंट है और इसके बाद गेट खोलते ही सी है, तो ये पूरा पानी किसमें गिर रहा है? सी में गिर रहा है। तो अगर मैं गेट को खोल दूं और ये पानी पूरा सी में गिरेगा तो सी में ये पानी गिरने में कितना टाइम लगेगा? वन आवर। मतलब टू किलोमीटर लेंथ रिवर में जितना पानी भरा हुआ है, यहां से हम मान रहे हैं गेट है और इसके जस्ट बाद सी है, मैं गेट खोलूंगा तो पानी सी में गिरेगा। तो ये पूरा पानी सी में कितने घंटे में गिर जाएगा? वन आवर में। और इस पूरे पानी का VOLUME कितना है? इतना। ठीक है, तो मैं लिख दूं इस तरह से two thousand into forty into three metre cube volume of water fall into sea in one hour. मैंने यहां पर इन नहीं लिखा है, इन वन आवर, एक घंटे में इतना पानी एक घंटे में गिर जाएगा। ठीक है, राइट, बस में आ गई, फाइन। पर क्वेश्चन में हमें क्या निकालना है? क्वेश्चन में हमें पानी निकालना है, VOLUME, कि एक मिनट में कितना गिरेगा, इसलिए आर को इधर रखना पड़ेगा, VOLUME को इधर। तो मैं ऐसे लिख दूं, in one hour volume of water fall into sea is this much, 2000 into 40 into 3 meter cube. ठीक है, in 60 minutes volume of water fall into sea, 60 minutes में कितना होगा? सेम ही होगा ना। ठीक है, फाइन। क्यों? 1 hour equals to 60 minutes. हमें क्या निकालना है? 1 मिनट का। भी 1 मिनट में कितना गिरेगा? तो 2000 into 40 into 3 upon 60।
राइट, फाइन। चलिए फाइन, ज़्यादा का दे रखा है, एक का निकालना है तो डिवाइड, तो 0 से 0 कैंसिल, 3 इंटू 2 6, 2 इंटू 2 4, तो कितना आ जाएगा 4000 मीटर क्यूब। तो 1 मिनट में सी में कितना पानी गिरेगा, ठीक है, राइट, 4000 मीटर क्यूब। ठीक है, आई होप समझ में आ गया होगा, पॉज करके लिखें। चलिए भाई, आपने लिख लिया होगा, फाइन। इसके साथ जो homework आएगा वो आप ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और अपना ध्यान रखें। बाय।